आगरा शहर में चुने गए महापौर, चेयरमैन और पार्षदगणों का स्वागत एवं सम्मान समारोह का सिलसिला शहर में शुरू हो गया है। अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन ब्रज क्षेत्र आगरा द्वारा आयोजित सम्मान समारोह के अवसर पर सभी सौ पार्षदों, महापौर और चेयरमैन का पट्टिका, साफा और स्मृति चिन्ह देकर इस सिलसिले को आगे बढ़ाया। तो वहीं इस अवसर पर शहरवासियों द्वारा दिए जा रहे इस सम्मान के बदले क्षेत्र में चौमुखा विकास कराने के लिए पार्षदों ने संकल्प भी लिया।
एक मंच पर सभी जाति और पार्टियों के नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों की मौजूदगी देखने को मिली। शहर के विकास और किए गए वादों को पूरा करने के संकल्प के साथ सभी के सहयोग से निष्पक्षता के साथ शहर की परेशानियों को दूर करने और हर क्षेत्र विकास के वादे थे। मौका था अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन द्वारा निकाय चुनावों में जीते सभी नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों के स्वागत व सम्मान समारोह का। कमलानगर अग्रसेन सेवा सदन में आयोजित सभी पार्टी व समाज के जनप्रतिनिधियों को एक मंच पर लाकर सम्मान करने के लिए जनप्रतिनिधियों ने आभार व्यक्त किया।
अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन ने एक निर्णय लिया कि दलगत जाति से ऊपर उठकर, जात पात से ऊपर उठकर सारे पार्षदों का, आगरा शहर के सारे पार्षदों का सम्मान होना चाहिए और सारे चेयरमैन जो कि ब्रज क्षेत्र से आए हैं उनका सम्मान होना चाहिए। आज वो सम्मान हम कर रहे हैं और निश्चित रूप से हम आशा करते हैं कि अग्रवाल समाज जो सोच रखता है सभी का विकास, चाहे कोई भी जाति पाति का व्यक्ति हो, अग्रवाल समाज ने इस देश के अंदर इतनी धर्मशालाएं बनवाई हैं, इतने अस्पताल बनवाए हैं, इतने चिकित्सालय बनाए हैं, इतने शिक्षा के केंद्र बनाए हैं। कोई भी कार्य करता है वही सोच के नहीं चलता, चाहे कुआ बावड़ी हो, कोई चाहे प्याऊ हो, वही सोच के चलता है कि सभी दीन दुखियों की सेवा की जाए। सभी अभी हम लोगों ने एक अस्पताल महाराजा अग्रसेन के नाम से बनाया है जो कि लोहा मंडी में है। इसी कड़ी में हम लोगों ने सोचा कि सारी सारी जातियां अपने अपने पार्षदों का और अपने अपने चेयरमैनों का सम्मान करती हैं। इस बार अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन एक नई परिपाटी स्टार्ट करेगा, दलगत जाति से ऊपर उठकर और पार्टी से उठकर। आज हम सारे चेयरमैनों का स्वागत कर रहे हैं, सम्मान कर रहे हैं और पार्षदगणों का सम्मान कर रहे हैं।
आज अखिल भारतीय अग्रवाल सम्मेलन के माध्यम से आज सभी हमारे आगरा के सौ पार्षद, आगरा के क्षेत्र की हमारे आसपास के जितने भी अलीगढ़, मथुरा, खैर, जट्टारी, सादाबाद, सुखुआबाद, गिरोर, सब जगह से चेयरमैन आए हुए हैं, उनका स्वागत हो रहा है। आज अग्रवाल सवाल ने जो अनूठी एक पहल की है कि सबों को, पूरे हमारे आगरा के जनप्रतिनिधियों को, जो सौ जनप्रतिनिधि हैं, उनको एक छत के नीचे बुला करके सबों का स्वागत किया है और सबों का सम्मान किया है। ये बहुत ही सुंदर बात है। और आज जनप्रतिनिधियों से आग्रह किया गया है कि आप सब लोग मिलकर के इस आगरा को विकास के रास्ते पर ले जाएं।
कार्यक्रम का शुभारंभ मुख्य अतिथि सुरेश चंद्र गर्ग, मुख्य वक्ता मुरारी प्रसाद अग्रवाल, विशिष्ट अतिथि अवधेश अग्रवाल सराफ, कंचन लाल अग्रवाल ने महाराजा अग्रसेन की प्रतिमा के समक्ष दीप प्रज्वलित कर किया। सभी अतिथियों का स्वागत करते हुए ब्रज प्रदेश के संरक्षक विनय अग्रवाल ने कहा कि अग्रवाल समाज हमेशा सभी वर्गों को साथ लेकर चलता है। दलगत राजनीति के ऊपर उठकर इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया। देश, प्रदेश व आगरा के विकास को ध्यान में रखते हुए सभी जनप्रतिनिधियों का सम्मान किया गया।
आज अग्रवाल समाज द्वारा जितने पार्षद, जितने चेयरमैन, जितने भी किसी भी जात के, किसी भी धर्म के, किसी भी ज, पार्टी के हों, सबका सम्मान किया है। उनको प्रोत्साहित किया जा रहा है कि वो अपने क्षेत्र में जाके कार्य करें और ढंग से अपना कार्य करें और वहाँ के जैसे जो उनको जिम्मेदारी दी है वो जिम्मेदारी निभाएं। यही हमारा उनसे प्रार्थना है। ये धन्यवाद।
जीतने के बाद कोई भी जनप्रतिनिधि किसी जात पात या पार्टी का नहीं रहता, वह पूरे क्षेत्र का होता है। सुरेश चंद्र गर्ग ने कहा कि सभी नवनिर्वाचित जनप्रतिनिधियों को शुभकामनाएं देते हैं। कहा कि विजय पाने के बाद कोई भी जनप्रतिनिधि किसी भी जाति वर्ग का क्यों ना हो, उस पर संपूर्ण समाज के विकास का जिम्मा होता है। पुष्पांजलि ग्रुप के चेयरमैन बी डी अग्रवाल ने कहा कि जयपुर हाउस स्थित महाराजा अग्रसेन भवन लोहा मंडी में समाज के द्वारा समाज के सभी वर्गों के लिए सस्ते दरों पर चिकित्सा सुविधाएं उपलब्ध कराई जा रही हैं, जिसका हर वर्ग लाभ ले सकता है। संचालन उमेश अग्रवाल व धन्यवाद ज्ञापन चेयरमैन विनोद अग्रवाल ने किया।
मैं सादाबाद की चेयरमैन हूँ।
जी।
मेरा यहाँ भारत अखिल भारतीय सम्मेलन में मेरा स्वागत हुआ है। मुझे यहाँ आकर बहुत खुशी मिली, इसके लिए धन्यवाद।
क्या कहना चाहेंगे आगरा के लोगों के आगरा के लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे? आगरा के लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे जिन्होंने आपका सम्मान किया है?
धन्यवाद।
कहना चाहेंगे और किस जगह पर आप आज आपको सम्मानित किया गया है और क्या अभी आपके पद क्या है, क्या कुछ पद है आपके पास में?
मैं सभासद हूँ सादाबाद से। मुझे यहाँ पे आके बहुत खुशी हुई है, बहुत अच्छा लगा है। सबके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
वहीं हम आपको बताते चलें कि समूचे कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए भूमिका में चेयरमैन विनोद अग्रवाल, योगेंद्र गोयल, संजय सिंघल, संजय अग्रवाल, कुलवंत मित्तल, हरिओम गोयल, गौरव बंसल आदि की रही।